अब सुबह स्याम कर रहे हैं पानी का छिड़का नोतपा में तापान बढ़ने से गोवन्स के सामने तिन सेड़ू में रहना हो रहा था मुश्किल सेड़ू के पास ही पेजल की एस ताइप खेलियां रखी अजीतगर्ड में बढ़ती गर्मी के दोर में प्रानियों के सामने जीवन का संकट खड़ा हो गया है वहीं गोवसालों में तिन सेड़ू में रहने वाले गोवन्स के सामने भी समस्या बढ़ गई है अस्ताने श्रीकर्षन गोवसाला परबंद ने गर्मी में लूसे बचाव को लेकर सत्रप्ता बर्ती और तिन सेड़ू पर पानी के पूलू की टाटी बना कर डाली उन परे बोरी के पाल बिचातर सुबह से हम पानी का छिड़काव कर रहे है गोवसाला परबंद अध्यक्स चैतने मीना सचीव बूल संकर गोठवाल पावन कुमावत सेव्योस्ता पक जड़िश परसाथ स्वामी ने बताया कि हाली में गर्मी के दोर के चलते लगाता तापमान में वर्दी हो रही है जिसे गोवस के सामने टिन सेड के आवासों में रहना संकट बना हुआ है परबंदन ने गर दिनों पिछले दिनों हुई बैठक में गर्मी के दोर में विशे स्योस्ता उपर चर्चा के बाद अब गोवस को लूसे बचाव के उपाई में जुके है जिसके टैट गोवास के टिन सेड पर कूचे की पानी से निर्मित टाटी डाल कर उसके उपर बोरी के पाल बिछाए जा रहे है इसके उपर परती दिन सुबह स्याम पानी का अच्छी तरह चर्काव किया जा रहा है कि गोसाला में विभिन गो आवासु में अत्रिक्त एस्ताई पानी की छोटी खेलिया रग दी गई हैं जिससे कि गोवन्स को गर्मी में बार पार ठंडा पानी पीकर लूप और ताफ़ान के दूस प्रभाव से बचाया जा सके गोवन्स के चारे में हरा चारा रंजका अकवा की मात्रा बढ़ा दी गई है ताकि गर्मी में गोवन्स के सामने कोई समस्या नहीं आ सके गोवन्स के सेवा के लिए नियमित और अपात कालिन इस्तिती में पहुँच रहे हैं इदर पसुपालन भाग की और से अजितकाड नोर्डल अजिकारी डॉक्टर राजिंदर कर्श गोवन्स के लिए निद्देशित किया है खबर में इतना ही चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए रूप में ना निकले घर पर रहें सुरक्षित रहें